हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज की वीडियो एक आपकी बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करने जा रही है। दोस्तों, अगर हम केक बनाते हैं उसमें हमें कभी-कभी वाटर कलर का भी यूज करना पड़ता है, जेल कलर का आइसिंग के लिए यूज करना पड़ता है। तो हमारे लिए वाटर कलर और जेल कलर रखना तो बहुत ही ज़रूरी हो ही जाता है। लेकिन अगर कहीं chocolate का हमें काम करना पड़े, chocolate का वर्क करना पड़े, तो उसके लिए भी अलग से कलर ख़रीदना कितना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि chocolate कलर भी काफ़ी कॉस्टली आता है। तो चलिए मैं आज एक आपके साथ सीक्रेट शेयर करती हूँ जिससे आपको chocolate कलर ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पे मैं वाइट कंपाउंड ले रही हूँ और उसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। 125 ग्राम के करीब ये वाइट कंपाउंड होगा। इसे मैं एक बाउल में डाल ले रही हूँ ताकि मैं इसे 30 सेकेंड के लिए microwave में मेल्ट कर सकूँ। डबल बॉयलर के मेथड से भी आप इसे मेल्ट कर सकते हैं। chocolate को 30 सेकेंड के लिए मैं microwave में मेल्ट कर ले रही हूँ। सिलिकॉन मोल्ड को कभी भी यूज़ करने से पहले अच्छी तरीके से वॉश करके अच्छी तरीके से इसे पोंछ लेना चाहिए। White chocolate का कोई भी वर्क करने से पहले बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है, ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। इसीलिए मैं इसे 30 सेकेंड के लिए पहले microwave कर चुकी हूँ और अगर मुझे लगेगा तो मैं इसे 10 सेकेंड के लिए दूसरी बार microwave करूँगी। मैंने इसे 10 सेकेंड के लिए और microwave कर लिया है। फूड जेल कलर को मैं अमूल फ्रेश क्रीम की सहायता से chocolate कलर बना दूंगी। इस प्रोसेस को बहुत ध्यान से समझे दोस्तों। मैंने सिर्फ 1 टीस्पून अमूल फ्रेश क्रीम को एक छोटे से बाउल में निकालकर इसे 5 सेकंड के लिए गर्म किया है। 5 से 6 बूंद अमूल फ्रेश क्रीम को दो बाउल में अलग-अलग निकाल लिया है, 6 बूंद इसमें, 6 बूंद इसमें। अब इसमें दो बूंद दो बूंद मैं कलर डालूंगी। मैंने यहाँ पे रेडिएंट पिंक और येलो कलर का यूज किया है। 100 ग्राम chocolate का मैं यहाँ यूज कर रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ 2 बूंद रेडिएंट पिंक के यूज किया है और 2 बूंद मैं yellow, lemon yellow colour use कर रही हूँ। आपने देखा मैंने दोनों जेल कलर ही यहाँ पे यूज किया है। क्रीम को मैंने 5 सेकेंड के लिए गर्म किया था और उसके बाद मैं ये प्रोसेस को कर रही हूँ। बहुत ही अच्छी तरीके से हमें अमूल फ्रेश क्रीम में इस कलर को मिक्स करना है। येलो कलर को भी मैं अब अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। रेडिएंट पिंक भी हमारा chocolate कलर के लिए रेडी हो चुका है।
अब मैं इस White chocolate को, जो कि पूरी तरीके से मेल्ट भी हो चुका है और रूम टेम्परेचर पे भी आ चुका है, इसे मैं इन दोनों कलर में मिक्स करूँगी। अमूल फ्रेश क्रीम का जो रेशियो बताया है और कलर का जो रेशियो बताया है, उस चीज़ को अगर फॉलो करेंगे तो chocolate नहीं फटेगी और परफेक्ट कलर तैयार हो जाएगा आपका। दोस्तों, हमें ध्यान रखना है कि हमें chocolate बनाना है तो इसलिए अमूल फ्रेश क्रीम की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। छः बूंद अमूल फ्रेश क्रीम में दो बूंद कलर मैंने यूज किया, जेल कलर, और आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट कितना अच्छा आया है। ऐसा लग रहा है जैसा कि हम लोग chocolate कलर यूज करते हैं chocolate में, तो उस तरीके का ही टेक्सचर ये दिख रहा है। इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब मैं पिंक कलर को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। अब येलो कलर को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। येलो कलर को भी आप देख सकते हैं कि ये अच्छी तरीके से chocolate में मिक्स हो गई और chocolate हमारी बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई। जैसा कि जेल कलर को मिक्स करने के बाद ख़राब हो जाती है chocolate, वो बिल्कुल भी यहाँ नहीं हुआ। जेल कलर में Oil मिक्स करने के बाद कई बार मैंने यूज किया, उससे भी हमारी chocolate ख़राब हो जाती है कभी-कभी, लेकिन आप इस प्रोसेस को इसी तरीके से करेंगे तो chocolate आपकी ख़राब नहीं होगी। मैं सिलिकॉन मोल्ड में पिंक और येलो दोनों chocolate को डाल दूंगी और इसे सेट होने के लिए आधे घंटे के लिए फ्रिज में मैं रख दूंगी। ये आधे घंटे में अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। अब मैं येलो कलर को भी इसमें डालकर और सेट कर लूँगी। अब आपको chocolate कलर ख़रीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने घर में पड़े जेल कलर से किसी भी कलर में chocolate बना सकते हैं, बस रेशियो का ध्यान रखना होगा। मैंने केक के लिए कलर्ड गनाश कैसे बनाते हैं इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर की है, मेरे चैनल पे है, आप उसे भी देख सकते हैं। ये देखिए, मैंने येलो कलर भी मोल्ड में डाल दिया है। अब मैं इसे टैप करूँगी। इसे अच्छी तरीके से किनारे से साफ़ कर लेंगे तो हमारा chocolate काफ़ी अच्छा परफेक्ट निकलेगा इसमें से। chocolate मोल्ड में डालने के बाद टैप ज़रूर करें ताकि chocolate अच्छी तरीके से इसमें सेट हो जाए और इसमें बबल ना रहें। आधे घंटे के बाद मैंने इसे निकाल लिया और इसे मैं अब अनमोल्ड कर लूँगी। सिलिकॉन मोल्ड से अनमोल्ड करना भी बहुत ही आसान है।
chocolate में बहुत ही अच्छी शाइन आई है और Colored chocolate बनकर तैयार है, आप देख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और आप बताइए आपकी ये वाली प्रॉब्लम थी कि नहीं, और अगर थी तो आपकी ये प्रॉब्लम इस वीडियो से सॉल्व हुई कि नहीं। chocolate में कितनी शाइन है आप खुद ही देख सकते हैं और ये हमारा chocolate बनकर तैयार है।